जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? भले हमारी सुबह कितनी भी बिजी हो जाए, पर सुबह का नाश्ता हमेशा हेल्दी होना चाहिए। असल में हम कितना खाते हैं ये मायने नहीं रखता है, जितना कि आप क्या खाते हैं ये मायने रखता है। सो आज हम बना रहे हैं High-protein rich Cheela. Guys, यहाँ पर मैंने अंकुरित चना और मूंग लिए हैं। इसमें प्रोटीन और फाइबर्स बहुत मात्रा में होते हैं। सो अब इसे ना हम मिक्सी जार में निकाल लेंगे। फिर इसमें हमें दो हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक ऐड करना है। थोड़ा सा पानी मिलाकर इसे हमें अच्छे से बारीक पीस लेना है। अब पिसी हुई चीज़ों को हम बाउल में निकाल लेते हैं। इसमें हमें 1 कप इतना बेसन ऐड करना है। 1 कप किसा हुआ यहाँ पर मैं पत्ता गोभी ऐड कर रही हूँ। आधा कप चॉप किए हुए पालक के पत्ते डालेंगे। बारीक कटा हुआ एक टमाटर जाएगा। पाव चम्मच इसमें हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे। पाव चम्मच इसमें जीरा ऐड करते हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। स्वादानुसार इसमें जाएगा नमक। सो इसमें हमें ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसमें और थोड़ा पानी मिलाते हैं। बारीक कटे हुए ताज़े धनिया के पत्ते डालेंगे और इसे मिक्स करते हैं। सो यहाँ पर बैटर रेडी है। सो अब पैन में हमें थोड़ा सा तेल ऐड करना है। फिर इसमें हम थोड़ा सा बैटर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फैलाएंगे। ऊपर से हमें सफ़ेद तिल और काले तिल और थोड़े से अलसी का जो मिक्सचर है वो इसके ऊपर स्प्रिंकल करना है। ऊपर से ढक्कन लगाएंगे और बस हमें ना दो तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेना है। फिर थोड़ी देर के बाद ढक्कन को ओपन करेंगे और एक मिनट के बाद ही इसे हम पलट लेंगे। तो हमें दोनों तरफ से इसे अच्छी तरह से सेक लेना है। जब तक कि इसके ऊपर ना गोल्डन मार्क्स और हल्का क्रिस्पीनेस नहीं आता है तब तक इसे हमें अच्छे से सेक लेना है। इस cheela में हमने बहुत सारी चीज़ें ऐड की है, तो ये कंप्लीट प्रोटीन रिच नाश्ता है। तो इसे आप सुबह के नाश्ते के लिए या फिर टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं। देखिए cheela तैयार है, तो इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और अपनी मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व करेंगे। दोस्तों, आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी भी है। सो फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।